जय हिंद दोस्तों, आज की क्लास में हम शुरुआती दौर से पूरे ऊर्जा के साथ अभी तक हमारी जो है प्रैक्टिस सेशन 2025 फाउंडेशन के नाम से अभी जो हम स्टार्ट किया हुआ है, इसका मेन मोटिव जो है, उद्देश्य है कि आपको हर एक प्रयास के माध्यम से, हर एक क्लास के माध्यम से दिन प्रतिदिन आगे की ओर ले जाना है। और यहाँ पर आपको सबसे अलग जो मिल रहा है वो है प्रैक्टिस सेशन जो हमारे हैं वो सब्जेक्टिव वाइज है। जी हाँ दोस्तों, यदि आप फ्रेशर हैं, आपने पहले से कभी तैयारी नहीं की है, आपने कभी कॉन्स्टिट्यूशन पॉलिटी के बारे में नहीं पढ़ा है, तो भी ये सीरीज आपके लिए इक्वली हेल्पफुल रहेगी, लाभदायक रहेगी। चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं बिना विलंब किए हुए, बिना समय बर्बाद करते हुए आपका। और उम्मीद है अभी तक आप जुड़ चुके हो, अभी तक कोई भी जो ऐसी सिचुएशन क्रिएट नहीं हुई है कि आपने किसी ने भी बोला हो कि यहाँ तक समझ में नहीं आया। बहुत ही प्यार जो है आपका मिल रहा है और यही प्यार ऊर्जा में बदल दिया जाता है, यही प्यार हमें ऊर्जा देने का कार्य करता है, दिन प्रतिदिन आपके लिए मेहनत का कार्य करता है। तो चलिए हम इस सीरीज को स्टार्ट करते हैं। भारत के संविधान के किस भाग में, भारत के संविधान के किस भाग में संघ कार्यपालिका के, किसके बारे में बात कर रहा है, संघ कार्यपालिका के प्रावधान शामिल हैं। देखिए कितना मैंने लास्ट टाइम आपको क्लास में बताया था कि इस तरह से जो है सीजीएल, सीपीओ, सीएचएसएल में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। Which part of the constitution of India contain the provision of union executive, कि भैया हमारी कौन से पार्ट में यूनियन एग्जीक्यूटिव का जो प्रोविजन कंसिस्ट है। तो जब हम बात करते हैं यूनियन, पहले हम यूनियन देखते हैं। Union belong to part fifth, part fifth किस पार्ट से रिलेट करेगा, भाग पांच से। संघ का जो प्रावधान है आपका, संघ का जो प्रावधान है वो भाग पांच से है, ठीक है, भाग पांच से है। कौन से अनुच्छेद होंगे जो संबंधित होंगे, आपने कहा अनुच्छेद आर्टिकल्स 52 से लेकर 151, ठीक है। संविधान के भाग पांच में अनुच्छेद बावन से इक्यावन के बारे में बताया गया दोस्तों। और यहां पर आपको पता है जो पांच चैप्टर दिए गए, ये चैप्टर भी पूछे जाते हैं, chapter first, chapter second, chapter second, chapter third, fourth and fifth, पांच चैप्टर हैं। संविधान के भाग पांचवा किस विषय से यूनियन के बारे में है और ये अनुच्छेद बावन से इक्यावन कंटेन करता है और ये आपके SSC एग्जाम में बहुत ही हेल्पफुल है, बहुत ही लाभदायक है। सबसे ज्यादा प्रश्न यहाँ से बनते हैं यदि हम SSC की बात करें तो। अब आपको पूछा जाए कि भैया चैप्टर फर्स्ट किससे रिलेट करता है, आपने कहा यूनियन एग्जीक्यूटिव, यूनियन एग्जीक्यूटिव, संघीय कार्यपालिका। संघीय कार्यपालिका संविधान के किस भाग में पूछा गया है, तो आपने क्या बताया, पार्ट फिफ्थ। पार्ट फिफ्थ यानी A is a right answer, is a right answer. संविधान के भाग पांच में किसके बारे में बताया गया, संघीय कार्यपालिका के बारे में बताया गया है। यूनियन एग्जीक्यूटिव, यदि ये पूछा जाता संघीय कार्यपालिका किस अनुच्छेद से संबंधित है, आंसर विल बी आर्टिकल अनुच्छेद 52 से लेकर 78, अनुच्छेद बावन से लेकर अठहत्तर संघीय कार्यपालिका से संबंधित है। यदि यहां पर चैप्टर सेकंड के बारे में पूछा जाए पार्लियामेंट, क्योंकि इस तरह से क्वेश्चन बना हुआ है, आगे भी बन सकते हैं। पार्लियामेंट यानी संसद, संसद संविधान के किस भाग में पांच में बताई गई है, किस अनुच्छेद से संबंधित करती है, आपने कहा आर्टिकल 79 से लेकर 122। यदि आपसे पूछा जाए किसके बारे में, आपसे पूछा जाए you president, president legislative power, legislative power, ठीक है, यानी कि हम इसे अध्यादेश कहते हैं। क्या कहते हैं, अध्यादेश, ऑर्डिनेंस। जो प्रेसिडेंट का जो लेजिस्लेटिव पावर है, अध्यादेश शक्ति है, वो संविधान के किस भाग में निहित है, किस भाग में बताया गया है, तो आप कहोगे भाग पांच में। किस अनुच्छेद से संबंधित है, आर्टिकल 123, 123। पार्ट फोर्थ यानी चैप्टर फोर्थ, चैप्टर फोर्थ किसके बारे में बयां कर रहा है, आपने कहा यूनियन जुडिशरी के बारे में, संघीय कार्य न्यायपालिका, यूनियन जुडिशरी। यदि यूनियन जुडिशरी की बात करते हैं, संघीय न्यायपालिका की हम बात कर रहे हैं, तो आप इतना समझ चुके होंगे कि सर्वोच्च न्यायालय की बात हो रही है, सुप्रीम कोर्ट की बात हो रही है। सुप्रीम कोर्ट संविधान के किस भाग से संबंधित है यह भी पूछा जा सकता है। जब इस तरह से प्रश्न बना है तो आप क्या कहोगे, संविधान के पांचवें भाग से। सुप्रीम कोर्ट किस चैप्टर से संबंधित है भाग पांच के, तो आप कहोगे फोर्थ चैप्टर। किसी भी तरह से एग्जामिनर यदि आपसे पूछता है तो आंसर बड़े ही सहज सरलता से निकलने चाहिए। Supreme court related to which article, आपने कहा आर्टिकल 124 टू 147 में बताया गया है। और संविधान के भाग का जो पांचवा चैप्टर है, जो पांचवा अध्याय है, वो कैग के बारे में बात करता है। किसके में, CAG, comptroller and auditor general. लेखक लेखक एवं महालेखा परीक्षक जो यहां पर बताया गया है ये किस आर्टिकल से रिलेट करेगा, आपने कहा आर्टिकल, आर्टिकल 148 से लेकर 151, आर्टिकल 148 से लेकर 151 किससे संबंधित है? तो आप कहोगे निरीक्षक एवं महालेखा परीक्षक, निरीक्षक एवं महालेखा परीक्षक, कैग कहते हैं हम उसे, कॉम्प्ट्रोलर एंड ऑडिटर जनरल। निरीक्षक एवं महालेखा परीक्षक संविधान के किस भाग से बताया गया है? यानी कि एक क्वेश्चन से आप लगभग 10, अ, जो है प्रश्न बना सकते हैं, 10 क्वेश्चन किस तरह से आगे पूछे जाएंगे आप बना सकते हैं। एक बार फिर से देखिएगा, संविधान का जो भाग 5 है संघ से संबंधित है, यूनियन से संबंधित है, किन अनुच्छेदों से? 52 से 151, चैप्टर फर्स्ट यूनियन एग्जीक्यूटिव यानी संघीय कार्यपालिका। हमें क्या पूछा गया है? भारत के संविधान के किस भाग में संघ कार्यपालिका के प्रावधान है? आपने कहा पार्ट फिफ्थ, पार्ट फिफ्थ यानी A is a right answer. Short notes जरूर बना लेना। बार बार इस बात के लिए बोला जा रहा है कि आपके पास इस तरह के नोट्स होने चाहिए कि वन टाइम यानी वन लाइनर में आप जो है एग्जाम देते समय उन्हें रिवाइज कर सकें। चलिए दूसरे प्रश्न की ओर आगे बढ़ते हैं। भारतीय संविधान का निम्नलिखित में से कौन सा अनुच्छेद भारत की द्विसदनीय संसद का प्रावधान करता है? Which of the following articles of the Indian Constitution provided bicameral, uh, cameral Parliament of India? जल्दी से बताइए। The answer will be C is a right answer. अनुच्छेद 79, आर्टिकल 79। जब हम आर्टिकल 79 की बात करते हैं, जब हम अनुच्छेद 79 की बात करते हैं तो आपको ये पता होना चाहिए ये किसका प्रावधान करता है? संसद का प्रा-, अ, जो है इसमें क्या बताया गया है? संसद का प्रावधान, प्रावधान संसद का प्रावधान किस अनुच्छेद में बताया गया है? तो आप कह सकते हैं अनुच्छेद 79। There shall be a, uh, Parliament of India, यानी कि हमारे, uh, जो पार्लियामेंट होगी ये किस अनुच्छेद में बताया गया है, कई बार पूछा गया। Then answer will be 79। 79 में कहा गया है कि भी जो पार्लियामेंट है वो किस में मिले, parliament consist of, parliament consist of, parliament किसको कंसिस्ट करेगा? Then answer will be Lok Sabha, Lok Sabha यानी house of the people, Rajya Sabha, Rajya Sabha, council of minister, Rajya Sabha, Lok Sabha हो गया, Rajya Sabha plus president is the main organ, प्रेसिडेंट, राष्ट्रपति इसका क्या होता है? मुख्य अंग होता है। लोकसभा, राज्यसभा और राष्ट्रपति संसद के जो है मुख्य अंग है। पार्लियामेंट किसे कहते हैं अगर आपसे पूछा जाए, कंसिस्ट ऑफ, बच्चे कहते हैं लोकसभा राज्यसभा, लेकिन वो राष्ट्रपति का नाम नहीं लेते। आर्टिकल 79 में कहा है कि भी president the main organ of parliament, ठीक है। तो काउंसिल ऑफ स्टेट, राज्यसभा को हम काउंसिल ऑफ स्टेट कहते हैं, लोकसभा को हाउस ऑफ द पीपल भी कहते हैं, लोअर हाउस, अपर हाउस ये भी आपको मालूम होगा, ये आपका टेम्पररी हाउस कहा जाता है, राज्यसभा आपका परमानेंट हाउस कहा जाता है, ये भी आपको मालूम होगा। तो ये आर्टिकल 79 में बताया गया कि भाई दो सदन होंगे। कितने सदन होंगे? दो सदन। Is that clear? नेक्स्ट, यानी C is a right answer. भारतीय संविधान में मूल रूप से, भारतीय संविधान में मूल रूप से डैश अनुच्छेद शामिल थे। The Indian constitution originally consisted of article, answer will be 395। आपको बताया गया था कि ओरिजिन ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन की अब बात किया जाए, कभी भी यदि origin of constitution, origin of constitution, मूल संविधान की यदि बात की जाती है, मूल संविधान, मूल संविधान का मतलब होता है जब हमारा 26 नवंबर 26 नवंबर 1949 को जब हमारा संविधान बनकर तैयार हुआ तो उस समय, उस समय कितने अनुच्छेद थे? जो अनुच्छेद थे 395 कुल अनुच्छेद जो उस समय बनकर तैयार हुआ था। अनुसूची कितनी थी? अनुसूची यानी कि शेड्यूल, अनुसूची को हम शेड्यूल भी कहते हैं, ठीक है। कितने शेड्यूल थे जब हमारा बनकर तैयार हुआ? आपने कहा 8 पार्ट्स यानी कि भाग, भाग कितने थे, पार्ट्स कितने थे? Then answer will be 22। तो यहाँ हमें, हमसे क्या पूछा गया कि ओरिजिन भारतीय संविधान में मूल रूप से अनुच्छेद कितने थे? A is a right answer 395, 395, 395। यदि ये पूछा जाए मूल संविधान में ओरिजिन ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन में how many articles, how many schedule, how many parts, या कितनी अनुसूची थी, कितने भाग थे, तो 8 अनुसूची थी और 22 भाग थे। वर्तमान में 12 अनुसूची हो गई, यहाँ पर 25 आपके जो भाग हो चुके हैं हमारे संविधान में, ठीक है। नेक्स्ट नोट करते रहना, भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद सर्वोच्च न्यायालय को अपने निर्णयों या आदेशों की समीक्षा करने का अधिकार देता है? ये काफी इंपॉर्टेंट है। Which article of the Indian constitution empower the Supreme Court to review its own judgment और ऑर्डर, ठीक है। यानी कि यहां पर जुडिशियल रिव्यू की यहां पर बात की जाती है कि भाई भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद सर्वोच्च न्यायालय को अपने निर्णयों या आदेशों की समीक्षा करने का अधिकार देता है, जुडिशियल रिव्यू का राइट होता है। तो यदि आपसे इस तरह से पूछा जाए तो आंसर क्या होगा? आपने कहा 138, 135, 136 या 137, तो आपका आंसर होगा 137 is a right answer. Article 137 में, आर्टिकल 137 में जो प्रोविजन यहाँ पर बताया गया है किसके लिए? जुडिशियल रिव्यू के बारे में, ठीक है। वहां पर आप रिव्यू की बात होती है कि अगर आप इसके अकॉर्डिंग करना चाहते हैं, अपने जजमेंट को करना चाहते हैं, तो सर्वोच्च न्यायालय उस चीज को कर सकता है, यानी कि D is a right answer. अभी हमने देखा था कि जब हम सुप्रीम कोर्ट की बात करते हैं, यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट के बारे में यदि पूछा गया है, सुप्रीम कोर्ट के बारे में पूछा गया है, यदि सर्वोच्च न्यायालय के बारे में पूछा गया है, किसके बारे में? सर्वोच्च न्यायालय। तो सर्वोच्च न्यायालय संविधान के किस भाग से बिलोंग करता है? आपने कहा भाग पांच, पार्ट फिफ्थ से बिलोंग करता है, यह भी आपको मालूम है, ठीक है। सर्वोच्च न्यायालय संविधान के किस भाग से? पांचवें से। किस अनुच्छेद से संबंधित करता है? आपने कहा 124 से लेकर 147 से जो भी आर्टिकल होगा वो सर्वोच्च न्यायालय के बारे में संबंधित होगा। एक माइंड में आपका ड्राफ्ट बन जाता है। तो यहाँ पर आर्टिकल 137 में किसके बारे में बताया गया कि भैया जो है सुप्रीम कोर्ट के पास ये कॉन्स्टिट्यूशन एम्पावर है कि वो अपने ही रिव्यू को, जजमेंट को, ऑर्डर्स को दोबारा से रिव्यू कर सकता है, अपने ही ऑर्डर को रिव्यू कर सकता है। 137 आर्टिकल 137 is a right answer. भारतीय संविधान का निम्नलिखित में से, भारतीय संविधान का निम्नलिखित में से कौन सा, कौन सा अनुच्छेद राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग का प्रावधान करता है? Which of the following articles of the Indian Constitution provided for National Commission for Scheduled Castes? यानी कि हम बात कर रहे हैं शेड्यूल कास्टेज के लिए कौन सा आर्टिकल है? National commission, national commission, national commission for schedule castes, ठीक है, शेड्यूल कास्टेज एनसीएससी बोलते हैं। National commission for schedule castes के लिए आर्टिकल 338, 338 is a right answer, ठीक है। 338 में आपको पता है पहले नेशनल कमीशन फॉर एससी और एसटी दोनों ही हुआ करते थे, लेकिन जो नवासीवा संविधान संशोधन हुआ, नवासीवा संविधान संशोधन 2003 में होता है। According 89th amendment of the constitution 2003, राइट यानी कि आपका national commission for SC and national commission for ST separated, दोनों को अलग कर दिया गया। And added and inserted new articles, articles 338A, एक नया अनुच्छेद जोड़ा गया जिसे हम 338 क के नाम से पढ़ते हैं, ए के नाम से जानते हैं, जो कि नेशनल कमीशन फॉर एसटी से संबंधित है। ठीक है, यानी अनुसूचित जनजाति के लिए जो आयोग है वो अनुच्छेद 338 ए से संबंधित है। यदि आपसे पूछा जाए राष्ट्रीय अनुसूचित जाति, यदि सिर्फ जाति के बारे में पूछा जाए, नेशनल कमीशन फॉर एससी के बारे में पूछा जाए, देन आर्टिकल 338। इधर क्लियर? नेक्स्ट, तो यहां पर जो हमारा आंसर होगा D is a right answer, D is a right answer. तो आपको पता है कि भाई अनुच्छेद 338 में किसके बारे में बताया? National commission for schedule caste. नगर पालिकाओं से संबंधित प्रावधान, जब हम बात करते हैं नगर पालिकाओं से संबंधित प्रावधानों का उल्लेख भारतीय संविधान के किस भाग के अंतर्गत किया गया है? Provisions related to the municipalities are mention under which part of Indian constitution. जब हम नगर पालिका की बात करते हैं, जब हम मान लीजिए जो है पंचायती राज सिस्टम की बात करते हैं, या फिर हम लोकल गवर्नमेंट स्थानीय सरकार की बात करते हैं, तो आप सभी को पता होगा कि जो वर्तमान में स्थानीय सरकार है वो त्रिस्तरीय होती है। ठीक है, यानी कि यहाँ पर थ्री लेवल्स होते हैं। टॉप पर आपको पता है जिला परिषद होता है, दूसरे पे आपका ब्लॉक होता है जिसे हम तालुका भी कहते हैं, खंड भी कहते हैं, और उसके बाद जो आपका जो सबसे निचले स्तर पर होता है ग्राम, यानी ग्राम पंचायत होती है, विलेज होते हैं, तो उसमें आपको पता ही है। तो यहाँ पर आपसे पूछा गया कि भाई किस भाग में, आप सभी को पता है कि जो स्थानीय सरकारों को संवैधानिक दर्जा तिहत्तरवें और चौहत्तरवें संविधान संशोधन ने दिया था। सेवेंटी थर्ड और सेवेंटी फोर्थ अमेंडमेंट हुए थे, ये 1992 में इनको अमेंडमेंट किया गया था। और इसके तहत तिहत्तरवें संविधान संशोधन के तहत हमारे संविधान में ग्यारहवीं अनुसूची जोड़ी गई। कौन सा अनुसूची? इलेवेंथ शेड्यूल हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में ऐड किया गया था। साथ ही साथ यदि आपसे पूछा जाए भाई according which amendment of the constitution twelfth schedule added, बारहवीं अनुसूची किस संविधान संशोधन के तहत जोड़ी गई? आपने कहा सेवेंटी फोर्थ, सेवेंटी फोर्थ के तहत। अब ग्यारहवीं अनुसूची किस विषय से संबंधित है, किस सब्जेक्ट से संबंधित है? आपने कहा पंचायती राज सिस्टम से संबंधित है। और बारहवीं आपने कहा नगर पालिकाओं से संबंधित है, म्युनिसिपैलिटी से संबंधित है। क्लियर? लेकिन यदि पार्ट पूछा जाए तो म्युनिसिपैलिटी का आएगा, यानी कि A is a right answer, part ninth A. Part ninth A किससे रिलेट करता है? संविधान का भाग नौ ए, ये नगर पालिकाओं से संबंधित है। भाग नौ की बात करें, भाग नौ की बात करें यानी भाग नाइन की बात करें तो वो पंचायती राज से संबंधित होगा। किससे संबंधित होगा? पंचायती राज, यानी कि A is a right answer. Next.
भारत के संविधान का कौन सा अनुच्छेद भारत के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक की लेखा परीक्षा रिपोर्ट से संबंधित है? विच आर्टिकल, ये कह रहा है which article of the constitution India related to the comptroller and auditor general of India audit reports. अब जब हम कैग की बात करते हैं, किसकी बात करते हैं? कैग की, लेखक एवं महालेखा परीक्षक, ठीक है। यहां पर आप पूछा जाएगा कि कैग जो है comptroller and auditor general related to which article, तो आपने कहा 148 टू 151। ये जो अनुच्छेद है ये किसके बारे में बताते हैं? ये कैग के बारे में बताते हैं। किसके बारे में? कैग के बारे में, कंट्रोलर ऑडिटर जनरल। अब आप सभी को मालूम है आर्टिकल 148 में जो है यहाँ पर बताया गया है कि यहाँ पर क्या होगा, एक पोस्ट होगी कंट्रोलर एंड ऑडिटर जनरल की, और बेसिकली ये दोनों ही, चाहे वो सेंट्रल हो या स्टेट, दोनों ही जो है उसका ऑडिट करेगा, ठीक है। आर्टिकल जो यहाँ पर 149 है उसमें उसकी ड्यूटीज के बारे में बताया गया है, 150 में बताया गया स्टेट यूनियन, 151 में किसके बारे में बताया गया है? रिपोर्ट्स का। रिपोर्ट्स का बताया गया यदि मान लीजिए कैग यदि मान लीजिए यूनियन की रिपोर्ट सबमिट करता है, किसकी करता है? यूनियन जो रिपोर्ट है, यूनियन रिपोर्ट किसको सबमिट करेगा, किसको देगा? तो आप ये कह सकते हो यूनियन जो रिपोर्ट होगी वो प्रेसिडेंट को सबमिट करेगा। किसको सबमिट करेगा? प्रेसिडेंट। That clear? यदि वहीं पर स्टेट की बात करें, राज्य की बात करें, तो जो राज्य का जो रिपोर्ट्स होगा वो किसको सबमिट करेगा? आपने कहा वो गवर्नर को करेगा, राज्यपाल को करेगा, ठीक है, गवर्नर को करेगा यानी कि राज्यपाल को करेगा। ये आर्टिकल 151 में बताया, तो C is a right answer. अनुच्छेद 151 में जो है उसकी रिपोर्ट से संबंधित चीजें बताई गई हैं। Is that clear? Next, भारतीय संविधान के निम्नलिखित में से किस अनुच्छेद में भारत के राष्ट्रपति पर महाभियोग चलाने की प्रक्रिया का उल्लेख है? In which of the following articles of Indian Constitution the procedure for impeachment of the President of India mention? जल्दी से बताएंगे भी किस आर्टिकल में बताया गया है। Then answer will be article, article अनुच्छेद, किस अनुच्छेद में बताया गया है? आपने कहा 61। 61 में इंपीचमेंट प्रोसीजर के बारे में बताया गया है, महाभियोग के बारे में बताया गया है, महाभियोग के बारे में बताया गया है। आप महाभियोग के बारे में सभी जानते हैं, यदि राष्ट्रपति को उसके पद से हटाना है, उसके संवैधानिक कॉन्स्टिट्यूशनल पोजीशन से उठाना है, तो एक ही रास्ता होता है, वो होता है इंपीचमेंट। और ये इंपीचमेंट प्रोसीजर एक ही कंडीशन में लाया जा सकता है, in case of violation of constitution. यदि मान लीजिए संविधान पर किसी संविधान का कोई भी हनन किया है तो ऐसे में राष्ट्रपति को हटाने की प्रक्रिया लाई जा सकती है। जिस सदन में लाई जाएगी आपको पता चले, राज्यसभा हो या लोकसभा हो, उससे पहले 14 डेज जो पूर्व का जो नोटिस होता है, जो रिटर्न नोटिस होगा वो देना पड़ेगा। और उसके बाद आप सभी को पता है यदि दोनों सदन टू थर्ड मेजोरिटी से इसे पास कर देते हैं तो यहाँ पर इंपीचमेंट क्या हो जाएगा, पास हो जाएगा। ठीक है, तो यानी कि आंसर क्या होगा, D is a right answer. यानी कि अनुच्छेद इकसठ में राष्ट्रपति पर इंपीचमेंट चलाने की प्रक्रिया के बारे में बताया गया, महाभियोग की प्रक्रिया के बारे में बताया गया है। How many days before notice to written president for in case of impeachment, then answer will be 14 days. कितने uh, दिनों पहले ये uh, जो जारी करना चाहिए, चौदह दिन पहले लिखित में एक नोटिस देना चाहिए राष्ट्रपति को। भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद राज्यों की परिषद की संरचना को निर्दिष्ट करता है? Which article of Indian constitution specify the composition of council of state? ये राज्यसभा की बात कर रहा है। ये किसकी बात कर रहा है? आपने कहा राज्यसभा। राज्यसभा में जो कंपोजिशन बताया गया है, क्या बताया गया है? कंपोजिशन, ठीक है। काउंसिल ऑफ स्टेट का जो कंपोजिशन है वो किस आर्टिकल में है, जल्दी से बताइए। यहां पर है 395, 51 ए, 12 या 80, then answer will be article, article 80। अनुच्छेद 80 में, अनुच्छेद 80 में राज्यसभा के गठन के बारे में बताया गया है और यहां पर बताया गया कि जो मैक्सिमम सीटें होंगी राज्यसभा की संविधान में बताया गया वो कितनी होंगी, 250 होंगी, 250 होंगी, जिसमें से, जिसमें से 238 आपके इलेक्टेड होंगी और 12 जो सदस्य होंगे वो मनोनीत होंगे, नॉमिनेटेड होंगे, किसके द्वारा? राष्ट्रपति के द्वारा। ये प्रावधान आर्टिकल 80 में बताया गया है। तो ये पूछा गया किसमें, then A is a right answer, A is a right answer. आप सभी को पता है आर्टिकल 51 ए, जो अनुच्छेद 51 ए है, ये किससे संबंधित है? आपने कहा फंडामेंटल, फंडामेंटल ड्यूटीज से संबंधित है। किससे संबंधित है? फंडामेंटल ड्यूटीज, यानी कि ये मौलिक कर्तव्य से संबंधित है। मौलिक कर्तव्य, मौलिक कर्तव्य संविधान के किस भाग में बताए गए हैं? आपने कहा भाग, भाग 4 का, ठीक है, यानी पार्ट, पार्ट फोर्थ, जो पार्ट फोर्थ ए में बताया गया, किसमें बताया गया? Part fourth A. Is that clear? Related to which article? 51A, article 51A.
According which amendment added? Forty second, forty second amendment, 42nd Amendment 1976 fundamental duties added on the recommendation of Swaran Singh Committee. Swaran Singh समिति के आधार पर, उनकी सिफारिश के आधार पर मौलिक कर्तव्य हमारे संविधान में जोड़े गए। किस वर्ष जोड़े गए? 1976। किस अनुच्छेद से संबंधित है? 51 ए। आपको क्या पूछा गया है? Which article of Indian Constitution specify composition of Council of State? Answer will be 80. यही यदि लोकसभा के बारे में आपसे पूछ लिया जाता, which article related to composition of Lok Sabha, then answer will be article 81. Article 81 is the right answer. 81 में किससे कंपोजिशन की बात करेंगे? Then answer will be Lok Sabha. Lok Sabha में वहां पर बताया गया था कि भाई मैक्सिमम सीट जो आपका किस तरह से रहेगा, वो सभी प्रोविजन 550 बताया गया, प्लस 2 एंग्लो इंडियन मेंबर्स बताए गए। लेकिन अभी आपको पता है कि 104th अमेंडमेंट के अकॉर्डिंग 104वें संविधान संशोधन के तहत आंग्ल भारतीय जो थे, जो लोकसभा में राष्ट्रपति के द्वारा मनोनीत किए जाते थे, उस प्रावधान को डिलीट कर दिया गया है, हटा दिया गया है। नेक्स्ट, यानी कि यहां पर आंसर होगा A is a right answer. भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद हिंदी को संघ की आधिकारिक भाषा, आधिकारिक भाषा के रूप में निर्दिष्ट करता है? Which article of Indian Constitution specify Hindi is the official language of the union? ये सभी को पता होगा। Then answer will be article 343। 343 अनुच्छेद में बताया गया है कि हिंदी हमारी ऑफिशियल लैंग्वेज होगी और जो स्क्रिप्ट होगी वो देवनागरी होगी। जो आपकी, जो आप जो लिपि होगी वो कौन सी होगी? देवनागरी होगी, स्क्रिप्ट देवनागरी होगी। ये हमारे आर्टिकल 343 में बताया गया है, यानी कि C is a right answer. भारतीय संसद को भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के माध्यम से व्यापार, वाणिज्य और संभोग पर प्रतिबंध लगाने की शक्ति है? The Indian Parliament has the power to impose restriction on trade, commerce and intercourse through which article of Indian Constitution? Most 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 important है, एडवांस है कि भाई किस आर्टिकल में ये संसद को शक्ति गई है, ये पावर दी गई है कि भाई वो किसी भी ट्रेड, कॉमर्स या इंटरकोर्स थ्रू जो है आर्टिकल से मान लीजिए रिस्ट्रिक्शन लगा सकता है। Then answer will be article, article 302, आर्टिकल थ्री सॉरी आर्टिकल 302, 302, 302 ने यह शक्ति दी है कि वो किसी को रिस्ट्रिक्ट कर सकता है, यानी D is a right answer. Next आगे बढ़ेंगे। उम्मीद है अभी तक आप साथ ही साथ शॉर्ट नोट्स बना रहे होंगे और यहाँ पर आपका समय का सदुपयोग होता रहेगा। अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, शेयर नहीं किया, अपने जैसे 10 भाईचारों में शेयर नहीं किया, तो यह कार्य जल्द से जल्द करें और यही हमारी गुरु दीक्षा का एक भाग होता है और यह आपका बहुत बहुत आभार रहेगा। नेक्स्ट, और उससे थोड़ा ऊर्जा और बढ़ती चली जाएगी जो आपके सिलेक्शन तक पहुंचाएगी। भारतीय संविधान का कौन सा अध्याय संसद के अनुच्छेद की चर्चा करता है? Which chapter of the Constitution of India discusses the article of Parliament? यानी किस कौन सा पार्ट है, कौन सा चैप्टर है, यहाँ पर यह पूछा गया है। भारतीय संविधान का कौन सा अध्याय संसद के अनुच्छेद की चर्चा करता है? चैप्टर के बारे में अभी तो पढ़े थे, पूरा ड्राफ्ट बनाया था। Answer will be second chapter. First किसके बारे में था? संघीय कार्यपालिका, यूनियन एग्जीक्यूटिव। सेकंड किसके बारे में था? पार्लियामेंट यानी संसद। थर्ड किसके बारे में था? Ordinance, legislative power of president यानी कि राष्ट्रपति की जो विधायी शक्तियां हैं जिसे हम ऑर्डिनेंस यानी अध्यादेश कहते हैं। फोर्थ चैप्टर संघीय न्यायपालिका यानी कि सर्वोच्च न्यायालय से संबंधित था। पांचवा जो चैप्टर था वो किसके बारे में था? तो आपने कहा कैग के बारे में था, कॉम्प्ट्रोलर एंड ऑडिटर जनरल। तो ये किसके बारे में पूछा है? संसद यानी सेकंड। सेकंड कहां पर है? C. C is a right answer, C is a right answer. Chapter second से रिलेट करता है। यदि ये पूछा जाए किस आर्टिकल से रिलेट करता है, then answer will be article 79 to 122। ये जो अनुच्छेद है ये किससे संबंधित है? ये संसद से संबंधित है। नेक्स्ट, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में कहा गया है कि सर्वोच्च न्यायालय अभिलेख न्यायालय होगा? Which article of the Indian Constitution state that Supreme Court to be a court of record? Most important ये क्वेश्चन है आपके बीच में। जल्दी से कमेंट के करके बताइएगा कि कौन से आर्टिकल में बताया गया है कि Supreme Court to be a court of record, Supreme Court to be a court of record. Wait किया जाएगा, जल्दी से बताएंगे आप। आर्टिकल 135, आर्टिकल 126, 129 या 131। Which article known as a Supreme Court to be a court of record? किस अनुच्छेद में कहा गया है कि सर्वोच्च न्यायालय अभिलेख न्यायालय होगा? जल्दी से बताएं। जितना फास्ट आप कमेंट करेंगे यहां से इतना क्लियर हो जाएगा कि आप अभी तक जुड़े हुए हैं।
भारत के संविधान के निम्नलिखित में से किस अनुच्छेद में कहा गया है कि देवनागरी लिपि में हिंदी संघ की आधिकारिक भाषा होगी? तो यहाँ पर यह बताया गया है Which of the following articles of Constitution of India state that Hindi in Devanagari script shall be the official language of the union? यहाँ पर क्या अभी इनमें से किस आर्टिकल में बताया गया कि देवनागरी आपकी स्क्रिप्ट होगी? जल्दी से बताइए, too fast. Then answer will be C is the right answers. Article 343 का जो फर्स्ट क्लाउज है उसमें ही बताया गया है कि देवनागरी हमारी क्या होगी, लिपि होगी, भाषा जो स्क्रिप्ट होगी। तो यहाँ तक हमारी जो क्लास है, उम्मीद है एक बार फिर से पूरी ऊर्जा के साथ रिवीजन करेंगे। देवनागरी लिपि किसमें बताया गया? आर्टिकल 343 का फर्स्ट क्लाउज। नेक्स्ट आपसे पूछा जाएगा भैया कोर्ट ऑफ रिकॉर्ड, ये जल्दी से बताइएगा कौन सा होगा। भारतीय संविधान का कौन सा अध्याय संसद के अनुच्छेद की चर्चा करता है? यहाँ पर पार्ट भाग नहीं पूछा गया, अध्याय पूछा गया, chapter. Then answer will be second chapter. कौन से अनुच्छेद संबंधित है संसद से? 79 टू 122। यदि आपसे पूछा जाए भारतीय संसद को भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के माध्यम से व्यापार, वाणिज्य और यहाँ पर जो प्रतिबंध लगाने की शक्ति दी गई है, ट्रेड वगैरह पर जो रिस्ट्रिक्शन लगाने की, then answer will be article 302 is a right answer. भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद हिंदी को संघ की आधिकारिक भाषा के रूप में निर्देशित करता है? आर्टिकल 343, 343। आपसे पूछा जाए भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद राज्यों की परिषद यानी काउंसिल ऑफ स्टेट राज्यसभा को निर्देश करता है? Which article of the Indian constitution specify the composition, यानी कि उनके गठन की बात करता है, then answer will be article 80। अनुच्छेद 80 में राज्यसभा के गठन के बारे में बताया गया है। और आर्टिकल 51 ए के बारे में आप जानते हो, ये मौलिक कर्तव्यों से जुड़ा हुआ है। मौलिक कर्तव्य संविधान के किस संशोधन के द्वारा जोड़े गए? आपने कहा बयालीसवें, किस वर्ष? 1976। उम्मीद है आज की क्लास में हमने भरपूर ऊर्जा के साथ वो सभी प्रश्न सॉल्व किए जो पॉलिटी से रिलेटेड हैं। अभी हमारी लगभग 2 से 3 सीरीज और रहेंगी और उसके बाद फिर हम मॉडर्न हिस्ट्री से स्टार्ट करेंगे जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन बने हैं, यानी सब्जेक्टिव वाइज आपके लिए लेकर आए हैं। तो यदि आप फ्रेशर हैं, आपने कभी भी तैयारी नहीं की है, तो ये वीडियो आपके लिए समान रूप से लाभदायक रहेगी। बहुत बहुत धन्यवाद। उम्मीद है चैनल को अभी तक आप शेयर कर चुके होंगे।